जैसरी कृष्णा दोस्तो माक अगर चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपको ये बेबी स्वेटर का गला बनाना सिखाऊंगी ये डिजाइन मैंने पहली वीडियो में आपको सिखाया है इसका लिंक मैं डिस्पिरिक्शन बोक्स में डाल दूँगी आप वहां से जाकर च ये मैंने बेबी स्वेटर के सारे पेस बना लिये हैं ये दोनों आगे के पले हैं और ये साइडों में बाज्यू है ये बैक का पेस है अब हम इन सारों को एक साथ बुनेंगे सबसे पहले हम ये वाला पेस डालेंगे यहां से हमने बुनाई शुरू करनी है उसके बाद ये बाज्यू डालेंगे फिर बैक का पेस डालेंगे फिर दूसरी बाज्यू डालेंगे फिर दूसरी साइड का आगे का पला डालेंगे इस तरह से हमने ये सारे फंदे एक साथ तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसको मैं आब ब्ल्यू कलर के धग्गे से ही बनाऊंगी यह छे फंदे बटन पट्टी के हैं हमने इसको ऐसी ही बनाते रहना है इसमें हमने कुछ नहीं करना बस एक बटन होल का दिहान रखना है बटन होल बनाना है इसमें और बाकी ये 6 फंदे ऐसी ही बनते रहेंगे और ये हम पूरी सलाई सिद्धी सिद्धी बनाएंगे हमने सिद्धी सलाई ही पूरी बनानी है ये हमने फ्रंट का एक पेस बना लिया अब हम इसमें बाज्जू अटेर्च करेंगे अब हम बज्जु के फंदों को भी सिद्धाई बनाएंगे ये सारे फंदे भी हम बज्जु के भी सिद्धे बना लेंगे ये हमारे दो पेस अटैच हो गए अब हम बैक का पेस अटैच करेंगे जब हम यहाँ पे टैच करेंगे थोड़ा हमने टाइट करके रखना है यहाँ से इन सारे फंदों को भी सिद्धा बनाएंगे यह हमारे तीन पेश अटैच हो गए अब हम बज्जू अटैच करेंगे हमने इसमें कुछ नहीं करना सारे फंदों को सिद्धा सिद्धा बनाते हुए हमने पेश को अटैच करना है यह हमारे एक पेश रह गया चार पेश अटैच हो गए अब इसको भी अटैच करेंगे यह सारे फंदे भी हम अगए के पल्ले के भी सिद्धे बना लेंगे यह हमने सारे पेश बना लिए एक दो तीन चार पाँच यह हमने पांचों पेश एक सलाई में बना लिए अब हम रोंग साइड की सलाई पर आ गए हैं पहले फंदे को उतारेंगे और अगए पांच फंदे सिद्धे बनाएंगे छे फंदे हमने बटन पट्टी के बनाने है उसके बाद सारे फंदो को हम यह रोंग साइड की सलाई है उल्टे बनाएंगे पूरी सलाई हमने उल्टी बनानी है अब हम राइट साइड की सलाई पर आ गए हैं पहला फंदा उतारेंगे 6 फंदो को सिद्ध बनाना है यह हमने 6 फंदे बटन पट्टी के बना लिए आप धंगा अगए करेंगे और 2 फंदो को उल्टा बनाएंगे यह हमारे 280 फंदे हैं यहां पर हमारे निच्चे 280 फंदे हैं फिर हमने दो फंदे सिद्धे बनाने हैं फिर धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे फिर धागा पिछे करेंगे फिर दो फंदे सिद्धे बनाएंगे धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे इस तरह हमने दो फंदे सिद्धे, दो फंदे उल्टे, इस तरह से हमने 20 लाइया डालनी है, यहां से हम बटन पट्टी पर से हमने 10 डोरे बनानी है, यहां से हम काउंट कर लेंगे, यह देखे, यह हमने 20 लाइया बना ली, दो सिद्धे, दो उल्टे, हमने 20 लाइया बना ली एक बार मैं आपको काउंट करके दिखाती हो यह देखे यहां से हमने बनाना सुरू किया था एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस यह हमारे दस डोरे बन गे यानि 20 लईएं हमने बना ली अब देखिए क्या करना है पहले फंदे को उतारेंगे अगे पांच फंदे बटन बट्टी के यानि 6 फंदे हमने बटन बट्टी के ऐसे ही बनाने है अब देखिए हमारे पास यह अगे दो उल्टे फंदे आई यह दो उल्टे फंदे हैं हम धागा अगे करेंगे इन दोनों उल्टे फंदों का उल्टा ही एक करना है ऐसे अग्य से सिद्धे दो का एक करतेंगे फिर धागा पिछे करेंगे अब यह दो हमारे पास सिद्धे फंदे हैं इनको हम सिद्धा ही दो का एक करेंगे फिर धग आग़े करेंगे फिर से हमारे पास देखी दो उल्टे फंदे हैं इन दोनों उल्टे फंदो का एक कर देंगे धग का पिछे करेंगे फिर दो फंदो को सिद्धा बनाएंगे फिर धग आग़े करेंगे फिर दो फंदों का एक करतेंगे इस तरह हमने पूरी सलाई बनानी है फिर से देखिए इन दो फंदों को एक करेंगे जो उल्टे फंदे हैं उनको उल्टा उल्टा एक करना है दो का जो सिद्धे फंदे हैं उनको सिद्धा एक करना है अब धाग्गा पिछे करेंगे हमारे सिद्धे फंदे हैं तो इनको दो का एक सिद्धा करेंगे उल्टे हैं तो हमारे उल्टे फंदे दो का एक होंगे ये हम लास्ट पर आ गए हैं ये हमारे दो उल्टे फंदे हैं तो यहां दो का एक उल्टे होंगे फिद्धा का पिछे करेंगे इन दो सिद्धे फंदो को सिद्धा बनाएंगे फिद्धो फंदे उल्टे बनाएंगे अब ये हमारे छे फंदे बटन पट्टी के हैं इनको हम सिद्धा ही बना देंगे ये हमारे 280 फंदे थे इन ये सारे फंदे हमारे हाफ हो गए यानि 12 बटन पट्टी के और 114 फंदे बीच में रह गए अब ये 146 फंदे है अब देखिए हमने रोंग साइड की स्लाइम में क्या करना है पहला फंदा उतारेंगे ये 6 फंदे हमने सिद्धे बनाने है ये 6 फंदे हमने सिद्धे बना लिए ये देखिए हमारा पहला फंदा उल्टा फंदा है हम धाग का अग्गे करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे पहले हमारे दो थे अब हमारा एक हो गया फिर धाग का पिछे करेंगे एक फंदा सिद्धा बनाएंगे फिर धाग अग्गे करेंगे यह हमारा उल्टा फंदा है तो इसको उल्टा बनाएंगे फिर धाग पिछे करेंगे एक फंदा हमें निच्चे से नजर आजाएगा कि हमारा सिद्धा फंदा है या उल्टा हम उसके उपर वैसे ही बनाएंगे उल्टे के उपर उल्टा बनाएं एक फंदा सिद्धा बनाएंगे धाग आगए करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे इस तरह से हमने ये सब पूरी रो कंप्लीट करनी है एक सिद्धा एक उल्टा इस तरह से बनाते हुए हमने 20 सलाइएं डालनी है 20 सलाइएं हमने निच्चे डाल ली 20 सलाइएं हम अब एक सिद्धा एक उल्टा डाल लेंगे पहले हमने से काउंट कर लेंगे हां से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ये हमने दस डोरे उपर डाली है दस निच्छे ये हमारे बीश डोरों का मुड़ा हो गया अब हम फिर से छे फंदे बटिन बट्टी के बनाएंगे ये छे फंदे बना लिए अब देखे हमारे पहला फंदा उल्टा है दूसरा सिद्दा हम इसको ऐसे सिद्दों को दो करेंगे हमने दो का एक करना है, ऐसे, एक पहला फंदा हमारा उल्टा है, दूसरा सिद्धा है, तो हमने सिद्धे की तरह ऐसे दो का एक करना है, अब हमारा धगा पिछे ही रहेगा, और हम सिद्धे के साइड से हमने ऐसे, दूसरा फंदा हमारा सिद्धा है, तो अगला फंदा उल्ट तो हम इन दो को सिद्धा ही बनाएंगे ये ऐसे दो का एक कर देंगे इस तरह से हमने ये पूरी रो कम्प्लीट करनी है सारे फंदों का दो का एक कर देंगे यह देखिए इस तरह से हमने सारे फंदों का दो का एक कर लिया यह हमारे सारे फंदे हाफ हो गए अब हमने गला बनाना है एक बार हम इसे काउंट करेंगे सारे फंदों को मैं दो का एक एक गुनूंगी ऐसे जोड़ा जोड़ा हम सारे काउंट कर लेंगे ये हमारे सारे 72 फंदे हैं हमने इन फंदों का गला बनाना है ये देखे इस तरह से हमने जैसे निच्चे बनाए था इसी तरह से हमने गला बनाना है ये हमने 10 लाइयां सिद्धी सिद्धी डाल ली थी तो ऐसे ही हमने 10 लाइयां सिद्धी डाल लें पहला फंदा उतारेंगे, अब हमारे बटन पट्टी के भी और अग्ये के भी सारे फंदे हमने एक जैसे सिद्धे बनाने हैं, हमने दस रो सिद्धी सिद्धी बनाएंगे, वो हमारा गला बन जाएगा, ये देखे, ये हमने सिद्धी सिद्धी दस रो बना ली, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये हमारे पाँच डोरे बन गई, यानि दस डोरे, दस सलाईएं बन गई, अब देखे क्या करना है, पहला फंदा बुनेंगे, वापिस उसी सलाई में डालेंगे, और दो का एक कर देंगे, फिर वापिस उसी सलाई में डालेंगे, फिर दो का एक कर देंगे, हम ने ये अपने सारे फंदे बंद करने हैं हम दो काई करते रहेंगे और वापिस उसी सलाई में डालते रहेंगे इस तरह से हमारे सारे फंदे ये बंद हो जाएंगे इस तरह से हमारे सारे फंदे बंद हो जाएंगे ये हमारा एक फंदा रह गया अब ये हम एक्स्ट्रा धग़े को कट करेंगे और इस फंदे में से धग़े को निकाल के पक्का करेंगे अब हम सुई के साहिता से इसको अंदर करतेंगे ये हमारा गला बन कर त्यार है ये बेबी स्वेटर का गला बन गया ये देखिए कितनी अच्छी से पात्ती है इसके लेगी ये हमारा गला कम्पलीट हो गया कितना सुंदर लग रहा है बन के अब हमने ये सलाई करनी है साइडों में से ये देखिए यहां से यहां तक और ये बज्जू ये हमने यहां से यहां तक सलाई करनी है इस साइड से भी ऐसे ही सलाई करेंगे मैं आपको ये सील कर बटन लगा कर फिर दिखाती हूँ ये देखिए ये मेरा बेबी स्वेटर कम्पलीट हो गया इसकी मैंने सलाई कर ली देखो कितनी सुन्दर सेप आई है इसकी बहुत सुन्दर सेप आती है और ये पहनना हुआ भी बहुत सुन्दर लगता है तो दोस्तो अगर मेरी वीडियो पसंद आए, मेरी बताने का तरीका पसंद आए तो मा का घर चैनल को सिर्क्राइब करें, वीडियो को लाइक और सेयर करें और कॉमेंट बोक्स में लिख कर बताएं वीडियो कैसी लगी फिर मिलते हैं अगली वीडियो में राधे राधे